नमस्कार, मैं हूँ लीला। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। धनतेरस का त्यौहार आने वाला है। धनतेरस के दिन झाड़ू खरीद कर लाना बहुत ही शुभ होता है। धनतेरस के दिन हम झाड़ू खरीद कर लाते हैं। झाड़ू आप नारियल या फिर फुल झाड़ू ला सकते हैं। झाड़ू को लक्ष्मी का स्वरूप माना गया है। कुछ लोग झाड़ू की पूजा धनतेरस पर करते हैं और कुछ लोग दीपावली पर करते हैं। बात का आपने ध्यान रखना होगा कि आप प्लास्टिक का झाड़ू भूल कर भी ना खरीद कर। जब भी आप झाड़ू खरीद कर लाएं तो आप उन्हें छिपा कर लेकर आएं। उसके बाद एक लकड़ी का पाटा लें, उस पर आप लाल रंग का कपड़ा बिछाएं। उसके बाद आप जल का छींटा लगाकर शुद्धिकरण करें। ये पूजा आप ज़मीन पर भी कर सकते हैं। अगर आप ये पूजा ज़मीन पर करते हैं तो आपको जल के छींटे लगाने होंगे और शुद्धिकरण करना होगा, फिर पूजा आप कर सकते हैं। फिर पूजा करें। जल के छींटे लगाने के बाद आप झाड़ू को वस्त्र रूपी कलावा बांधें। उसके बाद आप रौली से तिलक करें। उसके बाद आप चंदन समर्पित करें। उसके बाद आप चावल समर्पित करें। उसके बाद आप फूल समर्पित करें। उसके बाद आप गुलाल समर्पित करें। गुलाल चाहे आप चुटकी से भी समर्पित कर सकते हैं या फिर किसी फूल या फिर आप फूल पर लगाकर भी समर्पित कर सकते हैं। फूल आपको जो भी मिलते हैं आप वही समर्पित कर सकते हैं। उसके बाद आप भोग लगाएं। भोग जैसे खील पतासे आदि का भोग लगा सकते हैं या फिर जो आपके पास उपलब्ध है उसी का आप भोग लगा सकते हैं। इसके बाद आप दीपक जलाएं, धूप धूप जलाएं। उसके बाद आप माँ लक्ष्मी जी की आरती करें या फिर आप जय माँ लक्ष्मी जय माँ लक्ष्मी भी बोल सकते हैं। अगर आप धनतेरस के दिन एक झाड़ू लेकर आते हैं तो एक की पूजा करें। अगर आप दो झाड़ू लेकर आते हैं तो आप दो की पूजा करें। उसके बाद पूजा करने के बाद आप झाड़ू को लगा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.